मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इंदौर में राजपूत समाज के शस्त्र पूजन कार्यक्रम में पहुँचे। यहाँ मुख्यमंत्री चौहान को राजपूत समाज के ही लोगों के कड़े विरोध का सामना करना पड़ा। भारी विरोध के बाद शिवराज बिना शस्त्र पूजन किए आधे कार्यक्रम से लौट गए। दरअसल कार्यक्रम के स्टेज के सामने राजपूत समाज का एक युवक मनोज रघुवंशी आ गया। उसने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए नारेबाजी कर दी। मौके पर मौजूद पुलिस ने मनोज को किसी तरह कार्यक्रम से बाहर किया। लेकिन राजपूत समाज का यह कहना है कि जातिगत आरक्षण के मुद्दे पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से नाराज़गी है। वहीं नारेबाजी कर रहे मनोज का कहना है कि पिछले विधानसभा चुनाव में शिवराज सिंह चौहान ने कहा था कि हमें ब्राह्मण और ठाकुरों के वोट की आवश्यकता नहीं है। इसके फलस्वरूप वो चुनाव हार गए। लेकिन विधानसभा उपचुनाव में फिर से वे राजपूतों के सामने झोली फैला रहे हैं। इस बार उन्हें यहाँ से कुछ भी नहीं मिलेगा। इंदौर में इस तरह से राजपूतों की नाराज़गी को देखते हुए ऐसा लगता है कि बीजेपी को ये नाराज़गी कहीं भारी न पड़ जाए।
मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के सामने आज विरोध इसलिए करना पड़ा, हम लोग ठाकुर समाज के लोग हैं। जब ये 2018 में चुनाव हुए थे विधानसभा के, तो इन्होंने अपने मंच से कहा था कि हमें ठाकुरों के वोट नहीं चाहिए, ब्राह्मणों के वोट नहीं चाहिए। तो ठाकुर ब्राह्मण नर्वस होकर उन्होंने एक सपाक्ष पार्टी बनाई थी। और आज जब वापस 2020 में उपचुनाव होने जा रहे हैं तो ये ठाकुरों की शरण में आए हैं और ठाकुरों के सामने बड़े बड़े वादे कर रहे हैं, वोट के लिए भीख मांग रहे हैं ठाकुरों से। लेकिन ठाकुर समाज आज शर्मिंदा है कि इन लोगों को अपने पुनः मंच पे चढ़ने दिया, जिन्होंने मुख्यमंत्री रहते हुए हमारे समाज का विरोध किया था।
Bureau report, Xpose Today, Indore.